आजकल देवी अहलिया उनिवस्टी में छात्र छात्राइं कम और कर्मचारी नीता जादा नजर आ रहे हैं और नजर आएं भी क्यों ना क्योंकि कर्मचारी संग के चुनावजों होने जा रहे हैं युनिवस्टी का नालंदा एवं तक्षिश्रिला परिसर कर्मचारी नेताओं के चुनावी जीत की अपील के पोस्टर बैनर से पटा हुआ है। मैदान में उत्रा है। पैनल में अधिक्ष पद के लिए रमेश कुश्वाह, उपाधिक्ष पद के लिए राकेश सिलावट, महासचिफ पद के लिए महिंदर श्रवास्तव, अन उम्मिद्वार कर्मचारी सातियों से वोट की गोहार लगाते नजरा रहे हैं। अस पैनल में उपाधिक्ष पद के उम्मिद्वार राकेश सिलावट की सिती काफी अच्छी बताई जा रही है। सत्रा फर्वरी रविवार के दिन देवियला सुद्धाले गैर सिक्षक कर्मचारी संके जो निर्वाचन होने जा रहे हैं। इसमें 522 मद्दाता जो है मद्दान करेंगे और इसमें दो प्रमुक पैनल जो है चुनावट लड़ रही हैं। में हमारी देवियल्या पेनल और एकता पेनल देवियल्या पेनल से हमारे सशक्त उम्मिद्वार के रुप में मैं स्वयम अध्यक्षपत पर उम्मिद्वार हूं। पर इसनिया स्वयम और लगोजद्वार निर्भेक उम्मिद्वार लाके सिलावट उबाद्दवट हैं। साथ ही तकनिकी करमेचारियों को जो समयमान वेतनमान अभी तक नहीं प्रदान किया गाँ है उसमें हम प्रमुक्ता से हमारी ये मांग रही कि उनको हम समयमान वेतनमान दिलाया जाए जाए चीगित्सा बत्ता भी बढ़ाने का इस परकार से अन्य जो मुद्धे हैं उसके उनसे उम्मीद करता हूं जित्ते भी उम्मीदार चुनाव लड़ रहे हैं वह एकमत हो के चुनाव लड़े तो हम जरूर सभी 17 पूस्टों पर चुनाव जीत के आएंगे और हमने काम करके दिखाएंगे उस्ते जोस और खरोष के साथ काम करेंगे कि हम साथ जो हमारे चारियों को निमीति करन कराएंगे और चिकत्सा बत्ता जो एक हाजार रुपे है उसको सरकार से मांग रखेंगे कि तीन हैर रुपे ततकाल परभाव से उसको सभी करमचारी को लिए कि लिए और अंकुर शम्तावास में हमारे जो नर्मदा लाइन की समस्या है उसके कराए हमारे साथियों से निविदन करना चाहूंगा जैसा आप लोगों को मालूम है कि तीस वर्षी पुरानी यह पेनल है जो लगातार करमचार्यों के लिए संगर्स करती रही है इस बार परिवरतन की बैयार है चार तरप पिसली जो यूनिन रही है उसके प्रति बहुत आक्रो चाहिए जो नहीं मिल पार रहा है फिश्ली जूनियन लगातार प्रियास करने के बाद भी असफल रही उन्होंना हमारे तक्नीक कर्मचार्यों के समयमन वेतनमान आधे कराने में असफल रही है और इस प्रकार अन्य जो भी मांगे हैं उसके लिए हम सतत्त प्रियास करते झाल